आवाज आ रही है? यस, चलो जी। <clears throat> सो एवरीवन आ जाओ जल्दी से, पेपर रिव्यू करते हैं। आज का पेपर क्या है, आज के पेपर के अंदर में खास क्या था नया, क्या था नया और क्या ये paper up to the mark रहा नहीं रहा, ये पेपर ने बैंड बजाई नहीं बजाई, क्या हुआ, सब कुछ डिस्कस करेंगे, सारी चीजें डिस्कस करेंगे। जल्दी से आइए। आज मैं न्यू पेपर, न्यू सिलेबस का डिस्कशन करने जा रहा हूँ। CA FINAL DT का जो पेपर था, सबसे पहले बता दूं, वो होता है ना कई बार ऐसा कि जिस चीज से डर लग रहे हो और वही चीज सामने आ जाए और वो भी और भयानक महारूप में आए तो और डर लगता है। तो बस बिल्कुल आज वैसा ही हुआ। यस, आज बिल्कुल वैसा ही हुआ कि डीटी का पेपर आया और डीटी का पेपर जो आया ये लेंदी आया। पता नहीं इस बार क्या तकलीफ थी इंस्टीट्यूट को, शायद, शायद उनको इस बार कुछ अलग ही लेवल की तकलीफ थी जो you know paper इस लेवल का निकाला। हाँ, अब पेपर की कैटेगरी मैं बता दूं, चाहे वो इंटर का पेपर हो चाहे वो फाइनल का पेपर हो, दोनों भी पेपर को हार्ड कैटेगरी के अंदर में रखा जा सकता है। लेकिन सीए फाइनल था तो जाहिर सी बात थी कुछ नया उगम स्थान तो मिलना ही था, कुछ नया तो जिंदगी में आना ही था। कैसे भूल सकते थे कि सीए फाइनल का पेपर है। बस उन्होंने दिखा दिया कि हाँ यही वो सब्जेक्ट है जिसके अंदर में सबसे ज्यादा दम लग जाता है। तो भैया हद पार लेंदी पेपर, जिसको मैं बोल सकता हूं हद पार लेंदी पेपर। जी हां, लेंदी भी था और कुछ जगह पे बहुत क्रिटिकल भी था। हालांकि इंटरनेशनल टैक्स ने ईज पहुंचाई होगी, इंटरनेशनल टैक्स बड़ा इजी आया था। इंटरनेशनल टैक्स में बिल्कुल वही क्वेश्चन होंगे जो बिल्कुल अपने क्वेश्चनेयर में आपको देखने को मिले होंगे, क्लास में जो अपन ने सॉल्व किया है रेगुलर बैच के अंदर में वही। बट हाँ, एक बात मैं आपको बता दूं, बच्चा पहले ही सब्जेक्ट को सर पकड़ करके बैठता था और आज तो उसने डेफिनेटली पेपर देखने के बाद सर पकड़ा ही होगा, सर उसने डेफिनेटली पकड़ा होगा। पहले मैं आपको पेपर का लेंथ दिखा देता हूं भाई साहब। पेपर का लेंथ था करीब 16 पेजेस का और इसके कुछ क्वेश्चन इतने बड़े थे, मान लो कि आप जैसे कि एक पूरा का पूरा चैप्टर रीड कर रहे हो, एक पूरा का पूरा चैप्टर रीड कर रहे हो। यस, और आज का पेपर ना बहुत स्पीड में लिखा होगा जिसने भी लिखा होगा। एमसीक्यू की अगर मैं बात करूं तो हाँ, जो बच्चों से मेरे को रिव्यू मिले कि एमसीक्यू जो था वो थोड़ा सा इजी था, उसने थोड़ा सा रिलीफ पहुंचाया। बाकी बहुत सारे एडजस्टमेंट ऐसे थे जो, अ, you know आपने पहले भी देखे होंगे। हमने रेगुलर बैच में भर भर के सॉल्व किया तो पहला 14 क्वेश्चन का आप 14 मार्क्स का तो बिल्कुल प्रॉब्लम ही नहीं आया होगा, क्योंकि क्वेश्चन बैंक के अंदर में भी आपने जबरदस्त देखा होगा क्वेश्चन के अंदर में। दूसरा सिमिलर टाइप की एडजस्टमेंट्स हम लोगों ने इसके पहले भी देखी हुई है। तो चलिए आइए एक एक पार्ट को रिवील करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपको दिया था 115 बी ए बी के ऊपर। यस, पहला 14 मार्क का क्वेश्चन था 115 बी ए बी के ऊपर प्रोवाइड किया था। It is was a combination of, uh, you know Total income and tax liability, दो चीजें निकालनी थी जो 115 बी ए बी के हिसाब से निकालनी थी। A great combination of PGBP, capital gain, other sources, और डिडक्शन भी इन्होंने गुमराह करने के लिए दिया था आपको। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो उन्होंने आपको डिडक्शन भी गुमराह करने के लिए दिया था, राइट। लेकिन मेरे बच्चे को याद रखना होगा कि क्या 115 बी ए बी लेते वक्त डिडक्शन लेंगे या नहीं लेंगे, इस बारे में आपका एक, अ, इशू अराइज हुआ होगा, राइट। तो जैसे कि अगर आप देखोगे 80 जे जे ए ए से रिलेटेड आपको दिया गया था बेनिफिट, और दूसरा आपको यहाँ पे 80 जी जी ए का भी बेनिफिट दिया गया था। लेकिन 115 बी ए बी लेते वक्त आपको कौन सा लेना है याद होगा, हम लोगों ने ऑलरेडी लेक्चर के अंदर में रेगुलर बैच फास्ट ट्रैक में भी डिस्कस किया था, राइट। आपको यहाँ का बेनिफिट मिल जाना चाहिए, यहाँ का बेनिफिट नहीं मिलना चाहिए। 115 बी ए बी को ऑप्ट करते वक्त उन्होंने किया था। कुछ एडजस्टमेंट जो थी जिसको आपको बहुत ज्यादा ध्यान में रखना था, हमने कई बार लेक्चर के अंदर में किया है, क्वेश्चन एंड डिस्कशन में भी किया है। इसका 1/5 बेसिस पे आपको रिडक्शन देना चाहिए था, राइट। यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक और ओपनिंग लेस वाला एडजस्टमेंट था। फिर यहाँ पे 112 ए से रिलेटेड एडजस्टमेंट्स आप लोग को प्रोवाइड करी थी, and so on and so forth, right. So इस तरीके की चीजें आपको यहाँ पे प्रोवाइड की गई थी, ये क्वेश्चन था, राइट। आपके क्वेश्चंस को मैं बिल्कुल बाद में लेता हूं, आपके पॉइंट्स को भी मैं बिल्कुल बाद में लेता हूं, हाल फिलहाल में मैं ये देख लेता हूं। क्वेश्चन नंबर टू ए, ये set off and carry forward से रिलेटेड क्वेश्चन था, सिमिलर क्वेश्चन था बिल्कुल, अपन ने क्लास में भी एडजस्टमेंट्स किया हुआ है, इसके बाद में, अ, सेम क्वेश्चनर के अंदर में भी कवर था। अगर आपको याद हो, अगर आपको याद हो तो इसके अंदर में, अ, जो क्लास के अंदर में हम लोगों ने किया था, चाहे सुपर 35 बोलो या रेगुलर बोलो, इसके अंदर में क्लास में हमने किया था ऑर्डर ऑफ सेट ऑफ, उसी के ऊपर बेस था कि भैया ऑर्डर ऑफ सेट ऑफ क्या होना चाहिए आपका। तो ऑर्डर ऑफ सेट ऑफ के ऊपर एक जबरदस्त क्वेश्चन था, हालाँकि मैं कहूँगा ये इजी वन था, 4 मार्क्स के लिए बहुत इजी था। इसके बाद मैं इसका सेकंड पार्ट को भी बड़ा इजी कहूँगा, 45(5 के ऊपर आपका कैपिटल गेन आया था कंपलसरी एक्विजिशन के ऊपर। एडजस्टमेंट का कौन सी चीज ध्यान में रखनी थी, एक कंपलसरी एक्विजिशन था और दूसरा, अ, एनहांस्ड कंपनसेशन था, मतलब कंपनसेशन तो था ही, साथ साथ में एनहांस्ड कंपनसेशन भी दिया था। एनहांस्ड कंपनसेशन देते वक्त उन्होंने बस एक ही एडजस्टमेंट डाली थी कि भैया एक्सपेंसेस जो एनहांसमेंट के लिए लगे होंगे उसका डिडक्शन मिलेगा या नहीं, क्योंकि कॉस्ट और इंडेक्स कॉस्ट तो वैसे भी उसकी निल थी। यस, तो वो एक एडजस्टमेंट आपको दिया था। ओवरऑल क्वेश्चन नंबर 2 इजी कैटेगरी के अंदर में डालते हैं अपन, ओवरऑल क्वेश्चन नंबर 2 इजी कैटेगरी के अंदर में डालते हैं अपन। तीसरा अगर देखा क्वेश्चन नंबर 2 का बी पार्ट, ये ट्रांसफर प्राइसिंग से रिलेटेड था और ट्रांजैक्शनल नेट मार्जिन मेथड पे था। सिमिलर क्वेश्चन क्वेश्चन बैंक के अंदर में दिया हुआ है, एज इट इज आपको आया है, एज इट इज आपको क्वेश्चन बैंक से ये क्वेश्चन आया है। ये वैसे पास्ट एग्जामिनेशन क्वेश्चन का ट्रांजैक्शनल नेट मार्जिन मेथड का ही क्वेश्चन है, तो ये एक इजी क्वेश्चन बना होगा।
यस, हालांकि इसके अंदर में लेंदी पार्ट कुछ नहीं था, पर कैलकुलेटिव पार्ट इसमें बहुत थे। direct tax, indirect tax इसके अंदर में इंक्लूड किया था, ऑपरेटिंग प्रॉफिट दिया था, फिर मैनार के बेसिस पे आपको क्या करना था, कैलकुलेशन करने थे। यस, इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री ए की अगर मैं बात करूं, थ्री ए की अगर मैं बात करूं तो जैसा कि मैंने आपने एबीसी एनालिसिस भी देखा होगा, एबीसी एनालिसिस मुझे बच्चों का जो मैसेज आया वो ये था कि भैया हाँ एबीसी एनालिसिस में बहुत फायदा हुआ, क्योंकि ये सारी चीज मैंने आपको पहले ही एबीसी एनालिसिस में दे दी थी सेक्शन सहित, राइट। तो अगर आप देखोगे क्वेश्चन नंबर थ्री ए ट्रस्ट का था और ये डिसोल्यूशन ऑफ ट्रस्ट मतलब 115 टीडी के ऊपर आया था। वैसे भी ट्रस्ट के ऊपर एक क्वेश्चन तो आपको बनता ही है, या तो 115 टीडी के ऊपर बनता है या तो computation of income, uh, of trust के ऊपर बनता है। तो एक्सपेक्टेड था टीडी के ऊपर क्वेश्चन बनना, बन गया। हालांकि अगर आप देखोगे तो यहां पे बच्चे को एक ट्रिकी पॉइंट जो दिया गया था, ये क्वेश्चन एक फ्रेश क्वेश्चन था। ट्रिकी पॉइंट क्या दिया गया था मैं आपको बता दूं। ट्रिकी पॉइंट ये था कि आपको 14 डेज काउंट करने पड़ते हैं और वैल्यूएशन करना पड़ता है on the valuation date. Yes, on the specified date आपको क्या करना पड़ता है, वैल्यूएशन करना पड़ता है, और वही चीज आपको यहां पे कैलकुलेट करनी थी, वैल्यूएशन वाला पार्ट निकालना था और वही चीज यहां पे करनी थी। और जिस बच्चे को 115 टीडी का वैल्यूएशन वाला पार्ट क्लियर है वो इस क्वेश्चन को निपटा देगा। हालांकि लेंदी था, क्वेश्चन लेंदी था, ये बात मैं बिल्कुल एक्सेप्ट करूंगा। आगे बढ़ता हूं, आगे बढ़ता हूं। अगर आप, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इसका बी पार्ट देखोगे तो इसका बी पार्ट जो था ये D T double A का एकदम कॉमन क्वेश्चन था जो ऑलमोस्ट हर जगह आपको मिल जाएगा। मॉड्यूल में भी सिमिलर टाइप का क्वेश्चन कवर्ड है, अपन ने नोट्स के अंदर में भी लिया हुआ है और क्वेश्चन बैंक के अंदर में भी कवर्ड है, क्वेश्चन के अंदर में भी कवर है। तो जाहिर सी बात है it was an easy question, D T double A के ऊपर बेस था। साथ साथ में मैंने आपको उसी दिन बता दिया था जब मैं एबीसी एनालिसिस बता रहा था कि D T double A के साथ डिडक्शन जोड़ेंगे या एनआर के साथ डिडक्शन जोड़ के देंगे, तो उन्होंने दिया ही आके दो चीज जोड़ करके, यस इन्होंने ऑलरेडी ये तीन चीज को दिया ही दिया। अच्छा, अगर आप ध्यान दें तो यहाँ पे एक और चीज जो हिडन थी वो ये थी कि असेसी की एज 62 थी और उसको इंटरेस्ट इनकम आ रहा था एफडीआर से। यस, तो कहीं बच्चे ने मिस ना कर दिया हो 80 टी टी बी, ये एक बार आप लोग को देखना होगा। यस, ये एक बार आप लोग को देखना होगा। चलिए जी, यस, इसके बाद की अगर मैं बात करूं, इसके बाद की अगर मैं बात करूं तो यहां पे he has opted for 115 BAC लिखा हुआ है, यानी 115 BAC को वो ऑप्ट कर रहा है, उस हिसाब से टैक्स कंप्यूट करना है। अब आप सोच करके रखिए, अगर असेसी 115 BAC ऑप्ट कर रहा है तो क्या उसको ये बेनिफिट मिलेगा? अगर किसी ने सिर्फ D T double A के एंगल से इस क्वेश्चन को सॉल्व किया होगा तो वो यहां गलत हो जाएगा, because यहां कहते वक्त उन्होंने ये कह दिया that he has opted for 115 BAC। तो इस पॉइंट को ध्यान में रख के आपको डिडक्शंस को अवॉइड करके क्या करना था, उसका इनकम कैलकुलेट करना था।
क्वेश्चन नंबर फोर ए की अगर मैं बात करूं, क्वेश्चन नंबर फोर ए और इसके पार्ट बी की बात करूं, दैट इज पार्ट सेकंड की भी बात करूं, तो ये टीडीएस टीसीएस पे बेस्ड था, जो बहुत ही ऑब्वियस पहला 194 ओ के बेसिस पे था। और ये क्वेश्चन आपसे ई कॉमर्स ऑपरेटर के टीडीएस की बात कर रहा था और यहां पे बस आपको ये ध्यान में रखना था कि भैया जो ग्रॉस पेमेंट हो रहा है इसके ऊपर आपको टीडीएस करना है, तो वो चीज के ऊपर आपको ध्यान में रखते हुए ये टीडीएस निकालना था। It was an easy one. दूसरा चार मार्क का ये क्वेश्चन आपका two zero six C one F के अंदर का था भैया, टीसीएस निकालना था, टीसीएस निकालना था कार्स के ऊपर, याद होगा तो दस लाख के ऊपर की जो कार होती है इसके ऊपर टीसीएस कलेक्ट होता है, तो उसके बेसिस पे ये क्वेश्चन था, उसके बेसिस पे ये क्वेश्चन था। मैं कहूंगा ये क्वेश्चन आपको इजी पड़ा होगा, मतलब अगर क्वेश्चन नंबर टू का पार्ट वन देखे या क्वेश्चन नंबर फोर का पार्ट ए देखे तो ये दोनों पार्ट थोड़े से ज्यादा इजी थे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर बी का अगर मैं पार्ट बोलूं, क्वेश्चन नंबर फोर बी का अगर मैं पार्ट बोलूं, छह मार्क्स के लिए एनआर टैक्सेशन का क्वेश्चन था, which was an easy one. इस तरह के एडजस्टमेंट्स रेगुलर लेक्चर के अंदर में भी किए हुए हैं, फास्ट ट्रैक में भी किए हुए हैं। Yes, it was an easy one. मैं आपसे कह सकता हूं इंटरनेशनल टैक्स का पार्ट ज्यादा इजी आया था as compare to direct tax any time, और ये थोड़ा सा इजी भी था, मतलब लेंदी भी नहीं था और इजी भी था। चलो जी, क्वेश्चन नंबर फाइव ए, मैं तो कहता हूं कि एक छोटी रामायण नहीं लिख देते, काय को एक आधी पेज वेस्ट किया, ये एक एक पेज के क्वेश्चन होते हैं और क्वेश्चन के अंदर में पूरी रामायण घुमा करके क्वेश्चन का के ऊपर बेस था भैया। Two sixty four, two sixty four read with one fifty four, यानी ये असेसमेंट में रिवीजन का, अ, क्वेश्चन था। स्पेसिफिकली असेसमेंट के पूरी प्रोसीजर अगर आप देखें तो उसमें रिवीजन का बेस था कि टू सिक्सटी फोर के अंदर में एक पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन हिट कर सकते या नहीं कर सकते, उसके ऊपर ये क्वेश्चन था। हालांकि क्वेश्चन इतना लेंदी था कि बच्चे ने ऊपर का पार्ट पढ़ा होगा तो नीचे का पार्ट वो भूल गया होगा, और इस चक्कर में वो कई गलतियां कर सकता है, इस चक्कर में वो कई गलतियां कर सकता है इस क्वेश्चन में। स्पेसिफिकली जैसे अगर आप यहां पे देखो तो कई हिंट यहां पे अवेलेबल थे, यस, तो वो गलतियां उसने मिस नहीं करनी चाहिए, बाकी उसका क्वेश्चन इजी हो जाना चाहिए था ये। इसके सेकंड पार्ट की अगर मैं बात करूं, यहां पे और था, इसके सेकंड पार्ट की अगर मैं बात करूं तो ये क्वेश्चन आपको अगेन राइट टीडीएस से रिलेटेड बेस था, टीडीएस से रिलेटेड बेस था, पर ये इजी क्वेश्चन था, ये वाला पार्ट इजी था, लेंदी था, इसमें कोई डाउट नहीं है, ये पूरा पेपर ही लेंदी था। अगर मैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करूं, यस, मैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करूं तो ये क्वेश्चन जो था ये बायबैक दिख रहा था, पर ये क्वेश्चन आपका बेस था कि भैया बताइए हाईकोर्ट में रिट पिटीशन फाइल करना चाहिए या असेसी ने अपील करने का भी राइट अवेलेबल था उसके पास, तो क्या वो डायरेक्ट हाईकोर्ट में रिट पिटीशन फाइल कर सकता है क्या? कई बच्चों ने इसको हो सकता है गलती से बायबैक के एंगल से लिख दिया हो, लेकिन इसका आंसर जो आना चाहिए कि आपके पास जब अपीलिंग राइट्स अवेलेबल है तो क्या आप हाईकोर्ट में जाकर के रिट पिटीशन फाइल कर सकते हो क्या, इसके ऊपर बेस था। यस, वो पॉइंट को यहां पे हाईलाइट करना ज्यादा जरूरी था। एग्जामिनर का मुझे ऐसा लगता है कि एग्जामिनर का फोकस उस तरफ पे थोड़ा सा ज्यादा रहेगा। यस, इसके बाद की अगर मैं बात करूं पार्ट बी, इसके बाद की अगर मैं पार्ट बात करूं पार्ट बी एक्सपेक्टेड था बिल्कुल, ई कॉमर्स ऑपरेटर से रिलेटेड चेंजेस आए थे। ये मैंने एबीसी एनालिसिस के अंदर में भी कहा था, इक्वलाइजेशन लेवी का पार्ट था, ये इंटरनेशनल टैक्स के इक्वलाइजेशन लेवी का पार्ट था, राइट। क्वेश्चन इजी क्वेश्चन कहूंगा मैं इसे, ये हार्ड क्वेश्चन नहीं था, पर हाँ लेंदी जरूर था। यस, इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स का ए पार्ट गार के ऊपर बेस था। दो, दो ट्रांजैक्शन पूछे थे, क्या ये गार के अंदर में आएगा या ये गार के अंदर में नहीं आएगा। प्राइमा फेसी जो मैंने क्वेश्चन पढ़ा, प्राइमा फेसी जो मैंने क्वेश्चन पढ़ा, इसके अंदर में आना चाहिए, इसके अंदर में नहीं आना चाहिए। हालांकि मैंने क्वेश्चन पूरा नहीं पढ़ा, बट प्राइमा फेसी बेस पे इस पे आना चाहिए, इस पे नहीं आना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है। क्योंकि मैंने अभी तक क्वेश्चन नहीं पढ़ा तो मैं इसके ऊपर अभी ओपिनियन देना है, पर प्राइमा फेसी मुझे ऐसा लगता है। क्वेश्चन नंबर बी की अगर मैं बात करूं, क्वेश्चन नंबर बी की अगर मैं बात करूं तो ये क्वेश्चन था प्रोविजनल अटैचमेंट के ऊपर। यस, असेसमेंट टॉपिक पढ़ते वक्त हम लोग प्रोविजनल अटैचमेंट पढ़ते हैं। यस, असेसमेंट टॉपिक पढ़ते वक्त सेक्शन 158 पढ़ा जाता है, 158 ए पढ़ा जाता है प्रोविजनल अटैचमेंट के ऊपर। ये क्वेश्चन उसके ऊपर बेस्ड था। जनरली ये टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता, पर हाँ इस बार चुन के, मतलब चुनिंदा क्वेश्चन निकाला इन्होंने अटैचमेंट के ऊपर, प्रोविजनल अटैचमेंट के ऊपर। एक क्वेश्चन जो ऑलमोस्ट इन दिनों में काफी फेमस है इंटरनेशनल टैक्स में, 94 बी थिन कैपिटलाइजेशन के ऊपर बेस्ड है। यस, थिन कैपिटलाइजेशन के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है। डन। एंड लास्ट की अगर मैं बात करूं, टाइप ऑफ डीटीडब्ल्यू पूछा है, डीटीडब्ल्यू कितने प्रकार के होते हैं आपसे वो पूछा गया है। ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन था, थियरी क्वेश्चन था डीटीडब्ल्यू से, तो ये क्वेश्चन आपको इजी पढ़ना चाहिए। अगर मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर सिक्स के, तो पार्ट ए और पार्ट बी ये थोड़ा सा ट्रिकी होगा। हालांकि पार्ट सी और पार्ट, पार्ट सी के दोनों ही क्वेश्चन यहाँ पे इजी रहे होंगे। यस, तो ओवरऑल अगर मैं क्वेश्चन की बात करूं, क्वेश्चन लेंदी था। अगर आपने इसको रफली 80 से 90 भी अगर आपने इसको अटेम्प्ट किया होगा तो हाँ मैं कह सकता हूं कि आपने बहुत अच्छा अटेम्प्ट किया होगा, राइट। uh, बाकी टेंशन मत लो, नेक्स्ट पेपर के लिए तैयारी कर लो, लास्ट पेपर के लिए तैयारी कर लो। अब ये सारी चीजें भूल जाना, लास्ट पेपर के लिए तैयारी कर लो। लास्ट पेपर की तैयारी करते वक्त याद रखना कि सारी कसर अब जीएसटी के अंदर में निकालनी है, तो जीएसटी को थोड़ा सा अच्छे से पढ़ के चल जाना। जो पेपर गया अब उसकी चिंता छोड़ दो। हालांकि आ, ये बात है कि आज मैंने जितने पॉइंट बताए, अगर आपको ऐसा लगता है कि इसमें आपने मेजरली गड़बड़ करी है या मेजर गड़बड़ हो चुकी है, तो I would suggest फिर कि भैया थोड़ा सा प्रिपरेशन की तरफ ध्यान देना, आईडीटी के ऊपर थोड़ा सा ज्यादा फोकस करना। यस, मुझे बताइए आप लोग का पेपर कैसा रहा, ओवरऑल आप लोग का पेपर कैसा रहा?
अभिषेक कह रहे हैं सर हद पार बैंड बजाने वाला पेपर था इस बार। मतलब मैं तो कहता हूं एग्जामिनर को पता नहीं इस बार क्या ही सूझा, चाहे वो इंटर का डीटी का पेपर था या चाहे फाइनल का डीटी का पेपर था। इंटर के डीटी का पेपर तो मतलब यू नो भयानक ट्रिकी भी डाला था, फाइनल का जो पेपर था ये तो भाई साहब नेक्स्ट लेवल बनाया था। आप लोग का पेपर कैसा रहा, कौन कितना कंप्लीट कर पाया, मुझे जल्दी जल्दी से बताइए, कमेंट करके बताइए आप लोग का पेपर कैसा रहा, क्या रहा। सारे प्रोविजन की खिचड़ी बन गई थी। कौन से पार्ट का? 60 आ जाएंगे राघव को, बहुत बढ़िया मेरे भाई। पेपर लय भारी रहा रोशन का, बहुत शानदार बेटा। It was a nonsense paper. नहीं, नॉनसेंस मैं खैर ऐसा नहीं बोलूंगा क्योंकि पेपर सेंसेबल था, लेंदी बहुत कर दिया था यार। हम एग्जामिनर को कहना चाहेंगे भैया क्या तकलीफ है आपको, आप नहीं चाहते बच्चा पेपर कंप्लीट करे। पहले तो सब्जेक्ट के अंदर में आपने इतने सारे टॉपिक दे रखे, उसके बाद आप ये कहते हैं ग्रेस मार्क्स मिल सकते हैं। बैरैक प्लस कमेंट्री से पढ़ने की जरूरत थी, ये बात तो मैं कह सकता हूं कि हाँ वो जरूरत थी। बाकी मोटे मोटे तौर पे आपने अगर 80 से 90 के बीच में भी अगर आपने किया होगा ना, तो मैं इसे एक फेयर अटेम्प्ट मानता हूं, मैं इसे एक फेयर अटेम्प्ट मानता हूं। यस, हालांकि मुझे ऐसा लगता है जैसे क्वेश्चन नंबर 2 और 4 जो हर बार ही ऑलमोस्ट हैवी होते हैं, इसके अंदर में मुझे ऐसा लगता है कि वो मार्क्स देते वक्त थोड़ा सा शायद लीनियंसी बदल सकते हैं। सर क्या कोई ग्रेस मार्क्स के चांसेस है क्या? देखिए प्रैक्टिकली ये इंफॉर्मेशन बाहर नहीं आती, आईसीएआई बताता है ये आएगी या नहीं आएगी। यस डन, चलिए बहुत बढ़िया। सो, अपना ध्यान रखिए और हाँ जीएसटी का पेपर के लिए all the best and bye bye, take care.